नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। gyanganj के बारे में हमें जितना भी पता है वो हमें पता लगा है किताबों के माध्यम से। ये किताबें जो हैं ये उन लोगों ने लिखी हैं जो या तो स्वयं ही gyanganj की यात्रा करके आए हैं, वहाँ पर ये साधक थे, वहाँ पर इन्होंने किसी न किसी प्रकार के विज्ञान की आ, का ज्ञान प्राप्त किया है, या फिर उन साधकों के ये शिष्य रहे हैं जिन्होंने ये किताबें लिखी हैं। अर्थात जो किताबें gyanganj के ऊपर हैं वे तथ्यात्मक हैं, वे सत्य हैं। अब इन सभी किताबों में एक बात आपको हर ओर मिल जाएगी जो कि सामान्यतः हर एक किताब में कही गई है, वो ये कि जो gyanganj के साधक हैं, भैरव भैरवी हैं, परमहंस हैं, गुरु हैं, इन सभी की जो आयु है ये एक सामान्य धरती के मनुष्य से कहीं अधिक है। अर्थात जो वहाँ के साधक हैं, जो किसी न किसी प्रकार के विज्ञान का ज्ञान ले रहे हैं, उनकी आयु 200 से 300 वर्षों के आसपास है। जो वहाँ के भैरव भैरवी हैं उनकी सामान्य आयु 500 वर्षों के आसपास है। जो वहाँ के गुरु हैं उनकी आयु करीब 700 से 900 वर्षों की है। और जो परमहंस हैं उनकी आयु तो करीब 1300 वर्षों की बताई जाती है। ये बात स्वयं विशुद्धानंद जी महाराज ने अपने गुरु भृगुराम जी के बारे में बताया है। ऐसा किसे बताया है? गोपीनाथ कविराज जी को, जो कि उन्हीं के ही शिष्य रहे हैं, जो स्वयं भी gyanganj के साथ में संपर्क में थे। अब यहाँ पर एक प्रश्न ये आता है कि जो gyanganj के योगी हैं, जो हमारे ही और संत हैं, जिन जिनमें देवराहा बाबा आते हैं, जो चिरंजीवी हैं, जिनके बारे में महाभारत में बताया गया है, कई और ग्रंथों में बताया गया है, जैसे पवन पुत्र हनुमान हुए, कृपाचार्य हुए, अश्वत्थामा हुए, परशुराम जी हुए, ऐसे जो अष्ट चिरंजीवी हैं जिनमें राक्षस राज बलि भी आते हैं, इन सभी को चिरंजीवी कहा गया है। अर्थात इनकी आयु बहुत ही अधिक है। अब यहां पर बात वही आती है कि क्या ये संभव है? क्या ऐसा सत्य में हो सकता है? क्या कोई ऐसे जीव हैं जो कि इतनी लंबी आयु प्राप्त कर सकते हैं? हमने देखा है कि आज के समय में भी 100 वर्ष, 120 वर्ष, 130 वर्षों के व्यक्ति रहे हैं, हुए हैं। जापान में ऐसे कई लोग हैं, भारत में भी ऐसे कई लोग हुए हैं। परंतु ये सामान्य रूप से करा जा सकता है।
यानी कि आपकी उम्र बस हो रही है, आप उसके लिए कुछ प्रयत्न नहीं कर रहे हैं, ये एक अलग बात हो गई। परंतु क्या हम प्रयत्न करके, क्या किसी ऐसे प्रोसेस के माध्यम से हम अपने आप को इतनी आयु तक पहुंचा सकते हैं? ये बहुत बड़ा प्रश्न है। अब यहीं पर ही मैं आपके सामने एक ऐसी खबर के बारे में बात करता हूं जो शायद आपने भी पढ़ी हो। कुछ ही दिनों पहले की बात है कि साइबेरिया में कुछ वैज्ञानिकों ने एक कीड़े को, एक राउंड वर्म को बर्फ की सतह से निकाला। ये सतह 130 फीट नीचे होती है, जिसे कहा जाता है परमाफ्रॉस्ट, यानी एक बहुत मोटी परत होती है बर्फ की, जो एक सैंड की तरह, जो हमारे धरती के ऊपर जो सैंड होती है उसी की तरह ये काम करती है, सॉइल की तरह। वहां से जब इस राउंड वर्म को निकाला गया, जब निकाला था तब ये, तब इसमें जो साइंटिस्ट थे उन्होंने किसी भी प्रकार की हरकत नहीं पाई थी, यानी लग रहा था कि ये पूरी तरह से मृत हो चुका है, ये शायद इसकी बॉडी अब फॉसिल के ही रूप में होगी। परंतु जब इसको लैब में लाया गया और केवल पानी डाला गया और कुछ नहीं, कोई केमिकल नहीं, कुछ नहीं, केवल पानी डाला गया जिससे कि जो बर्फ थी वो पिघल गई, तब वो जो राउंड वर्म था वो पुनर्जीवित हो गया, वो हिला। और ऐसा कहा जाता है ये जो राउंड वर्म होते हैं इनकी जो, जो उम्र होती है वो कुछ दिनों तक की होती है। ये राउंड वर्म पुनर्जीवित हुआ, कुछ दिनों तक ये जीवित रहा, फिर स्वयं ही मर गया। जब इस राउंड वर्म की रेडियो कार्बन टेस्टिंग हुई, जिससे कि पुरानी वस्तुओं की उम्र का पता लगता है, तब ये पता लगा, और जो पता लगा उसे साइंटिस्ट चौंक गए। वो ये पता लगा कि ये जो राउंड वर्म है इसकी उम्र करीब 45 से सैंतालीस हजार वर्ष की है। अर्थात ये जो राउंड वर्म है ये करीब करीब पैंतालीस हजार वर्ष पहले जीवित रहा होगा, फिर ये बर्फ में किसी कारण दब गया होगा, तब से लेकर ये अब तक जीवित ही था, परंतु इसकी जो अवस्था थी वो जीवन और मृत्यु के बीच में थी। जो साइंटिस्ट ने कहा है वो ये कि एक स्टेट है जिसे, अ, क्रायोबायोसिस कहा जाता है, यानी कि वो स्टेट जिसमें आप बहुत ही कम टेम्परेचर पे भी जीवित रहें, परंतु उसमें ऑक्सीजन की आपको आवश्यकता नहीं पड़ती है, किसी भी प्रकार के पानी या खाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आपका जो शरीर है वो किसी प्रकार के एक शुगर को जन्मता है, जिसके कारण आप ट्रांस की स्थिति में आ जाते हैं, बिटवीन लाइफ एंड डेथ, ऐसा साइंटिस्ट ने कहा है। ट्रांस ये शब्द मैंने जानबूझकर के प्रयोग किया है क्योंकि जब आप योगानंद परमहंस की किताब पढ़ेंगे, जब आप sri m की किताब पढ़ेंगे, पॉल ब्रंटन की किताब पढ़ेंगे, तब इन सभी किताबों में अंग्रेजी का एक वर्ड ट्रांसडेंटल यूज़ किया गया है, जिसमें कहा गया है कि ऐसी अवस्था योगियों की हो जाती है जिसमें उनका शरीर शिथिल हो जाता है परंतु वो मृत नहीं होता है। और ऐसी अवस्था में जो योगी होते हैं वे ब्रह्मांड के बाहर की भी यात्रा कर सकते हैं, वे वर्षों तक शरीर से बाहर रह सकते हैं और जब चाहे ये वापस शरीर के भीतर आकर के अपना सामान्य जीवन व्यतीत कर सकते हैं। परंतु फिर से प्रश्न यही आता है कि ये सभी बातें जो हैं ये तो हमने किताबों में पढ़ी हैं या फिर कुछ लोगों के मुख से सुनी हैं। जो युवा वर्ग है जिन्हें साइंस में अधिक दिलचस्पी है, जो ये कहते हैं कि साइंस का मतलब तो वो हो गया जो आंखों से हम देख सकते हैं, जिसे हम छू सकते हैं, ऐसे कई लोगों को डाउट होता है, संदेह होता है कि ऐसी भी कुछ प्रणाली मनुष्यों में हो सकती है क्या, जो योगी हैं, जो योग के पथ पर हैं, जो साधक हैं, भले ही उन्होंने अपनी उच्चतम अवस्था प्राप्त नहीं करी होगी, पर उनके लिए ऐसी आयु यानी 500, 1000, 1300 वर्षों की जो आयु है, ये इन लोगों के लिए, साधकों के लिए, योगियों के लिए कोई बहुत कौतूहल का विषय नहीं है। ये इनके लिए कोई प्राप्य वस्तु भी नहीं है कि हम हजारों वर्षों तक जीवित रहें, ऐसी मेरी कामना है, ऐसा भी नहीं है। महाअवतार बाबा स्वयं ऐसा कहा जाता है कि ये तो 2000 वर्षों से भी अधिक समय से जीवित है, सशरीर धरती पर ही। तो फिर ऐसे में जो सामान्य जन है उनके मन में एक कौतूहल आता है कि क्या ऐसा संभव है। परंतु यदि हम अपने ग्रंथों को देखें, यदि हम योग की शक्ति को देखें जो आज के समय में भी हमको दिखती है, जिससे बड़े-बड़े जो, जो रोग होते हैं वे दूर हो जाते हैं। कितने हजार लोग हैं जिन्होंने कहा है कि उनकी बड़ी-बड़ी बीमारियां, जिसमें डायबिटीज़ आता है, जिसमें उनके हाथों की पाँवों की जो पैरालिसिस हो जाता है, वो भी ठीक हुआ है योग के माध्यम से। कुछ लोगों ने तो ये भी कहा है कि कैंसर जैसी बीमारी भी उन्होंने ठीक करी है योग के माध्यम से ही। तो क्या ये संभव नहीं है कि यदि एक राउंड वर्म, एक कीड़ा ऐसी अवस्था को स्वतः ही प्राप्त कर सकता है, तो जो मनुष्य हैं, जो कि इस एवोल्यूशन के अंदर या फिर जब हम देखें जो जीव जंतुओं का जो ये पूरा इकोसिस्टम है, इसमें सबसे ऊपर के पायदान पर हैं, तो क्या ये संभव नहीं है कि मनुष्य भी ऐसी अवस्था को प्राप्त कर सकते हो? यदि gyanganj के जो सिद्ध हैं, योगी हैं, यदि देवरहा बाबा, यदि अष्टचिरंजीवी, ये सभी हो सकते हैं, तो फिर क्या आप और मैं, हम जो साधारण व्यक्ति हैं, क्या हम भी योग के माध्यम से अपने ग्रंथों को जान करके, गुरुओं के सानिध्य में, क्या हम भी इस साधारण से जीवन से बाहर आकर के कुछ असाधारण अपने जीवन में प्राप्त नहीं कर सकते?
इस प्रश्न का उत्तर कृपया करके आप मुझे कमेंट सेक्शन में अवश्य दीजिएगा। आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है, ये भी कृपया करके मुझे बताइएगा। इस वीडियो को आप अवश्य लाइक करिए, शेयर जितना हो सकता है उतना अधिक करिए। यदि आपका मन करे तो आप सब्सक्राइब भी हमें कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन पे जाकर के जो पहला कमेंट पिन है वहाँ से आप हमें 100, 200, 500 जितना भी हो सके उतना श्री सहयोग भी प्रदान करें, बहुत अधिक प्रोत्साहन मिलता है। इसी के साथ मुझे यानी सिद्धार्थ को अब जाने की अनुमति दीजिए। धन्यवाद।